Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 5th class की गणित की पुस्तक गणित का जादू का चैप्टर 13 है, guna aur bhag ke tarike में आए हुए abhyas ka samay, इसके सभी सवालों को हल करना सीखेंगे। इससे पहले के सवाल मैंने अपनी पहले वाली वीडियो में, जो इसी चैप्टर पर मैंने 5 वीडियो बना रखी है, उसमें समझा रखे हैं। तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो मेरे चैनल Online Study Hub पर जाकर आप उसे देख सकते हैं। तो देखिए, आज की वीडियो शुरू करते हैं। abhyas ka samay। सुखी एक खेत पर काम करता है, उसे एक दिन के लिए 98 रुपए दिए जाते हैं। अगर वह 52 दिन काम करे तो वह कितना कमाएगा? तो यहाँ देखिए बच्चों, ये है सुखी और एक खेत पर काम करता है। सुखी की एक दिन की जो कमाई है वो 98 रुपए है, है ना। तो हम क्या लिखेंगे? हम यहाँ पर लिखेंगे सुखी की एक दिन की कमाई कितने रुपए है बताइए? 98 रुपए, है ना। अब ये कहता है कि 52 दिन काम करे तो हमें सुखी की 52 दिन की कमाई निकालनी है बच्चों, कि 52 दिन में वो कितना कमा पाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है, 98 को 52 से गुणा करना पड़ेगा, है ना। चलो करके दिखाओ मुझे। देखो 98 को 52 से हम गुणा करेंगे तो हम ऐसे लिखेंगे। आ गया समझ में? 98 को सबसे पहली लाइन में हम क्या करेंगे, 2 से गुणा करेंगे। अब यहाँ देखो 98 को दूसरी लाइन में किससे गुणा करेंगे, 50 से। तो आपको ये तो पता ही चल गया होगा 50 से क्यों की है। 50 2 52 होते हैं, तो हमें 50 और जमा 2 होते हैं ना, इसलिए हमने पहले 2 से की है फिर 50 से की है। अब देखिए 2 से करिए गुणा, दो अठे सोलह हासिल एक, दो नीम अठारह और एक उन्नीस। अब 50 से गुणा करनी तो 50 वाली जो जीरो है सबसे पहले तो हम वही लिखेंगे, और कितना बच गया 5, 5 से गुणा करेंगे, पाँच अट्ठे चालीस, चार हासिल लगी, पाँच नीम पैंतालीस, पैंतालीस और चार कितने हो गए उनचास। अब देखो इसको जोड़ देंगे, छः नौ, नौ और एक दस और चार और एक हासिल पाँच, पाँच हजार छियानवे। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, सुखी की 52 दिन की कमाई कितनी आ गई, पाँच हजार छियानवे रुपए। ये सुखी की 52 दिन की कमाई आ जाएगी।
ख, ये वाला सम देखिए। हरिया ने मकान बनाने के लिए कर्ज लिया, उसे दो हजार सात सौ पचास रुपये हर महीने दो साल तक चुकाने हैं। दो साल पूरे होने तक वह कितने पैसे लौटा चुका होगा? तो देखिए बच्चों, हरिया को मकान बनाना था, ये है हरिया और ये उसका मकान, उसको अपना मकान बनाना था, उसके लिए उसने सताईस सौ पचास रुपये हर महीने दो साल तक चुकाने हैं, उसने कर्ज लिया है। सत्ताईस सौ पचास रुपये जो है उसको चुकाने पड़ेंगे। तो एक महीने में उसको सत्ताईस सौ पचास रुपये चुकाने पड़ते हैं, है ना। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे हरिया द्वारा एक महीने में चुकाई राशि। एक महीने में कितने हैं? सत्ताईस सौ पचास रुपए। अब ये कहता है दो साल तक देने हैं हरिया को, है ना। तो बच्चों बताओ दो साल में कितने महीने हो गए? एक साल में बारह महीने और दो साल में चौबीस महीने। तो चौबीस महीने में चुकाई गई राशि हमें निकालनी है। उसके लिए हम क्या करेंगे? सताईस सौ पचास को चौबीस से गुणा कर देंगे, है ना, और हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा। ये देखिए सताईस सौ पचास को चौबीस से गुणा करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे? सताईस सौ पचास को हम चार से गुणा करेंगे और दूसरी लाइन में सताईस सौ पचास को हम बीस से गुणा करेंगे। यहाँ पर हमें गुणा कर कर दिखाना है, फिर जो आ जाएगा उसको हमें यहाँ पर जोड़ना है और जितना भी आए बच्चों आपको यहाँ पर लिखना है। ये सवाल आपको खुद अपने आप करके दिखाना है मुझे। अब आगे देखो, ये वाला सवाल है, रतिराम शहर में दूध बेचता है, वह रोज तेईस रुपए लीटर के हिसाब से तेरह लीटर दूध बेचता है, वह कितना कमाता है? यहाँ पर देखो बच्चों, ये है रतिराम और शहर में दूध बेचने का कार्य करता है। हर रोज तेईस रुपए लीटर के हिसाब से, यानी कि एक लीटर के कितने लेता है, एक लीटर दूध की कीमत कितनी है? तेईस रुपए। तो हम इसी तरह से यहाँ स्टेटमेंट लिखनी मैं आपको सिखा देती हूँ कैसे लिखना है। यहाँ लिखना है कि रतिराम की एक लीटर दूध की कीमत कितने रुपए थी बताओ? तेईस रुपए। तेईस रुपए है। अब जो है रतिराम कितना? तेरह लीटर दूध है तो फिर तेरह लीटर दूध की कीमत निकालनी है हमें, है ना? तो क्या करेंगे? तेईस को तेरह से गुणा कर देंगे। इजी है। क्या करेंगे? तेईस को तेरह से हमें गुणा करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? तेईस को तीन से गुणा करेंगे और दूसरी लाइन में तेईस को दस से गुणा करेंगे। दस तीन तेरह होते हैं ना, तीन से और फिर दस से। तो ये भी आपको खुद करना है बच्चों, बहुत ही इजी है, आसान है। और जितना भी हमारा इनको जोड़ने के बाद जो आंसर आएगा, उतने रुपए जो है वो रतिराम जो है वो तेरह लीटर दूध की कीमत हो जाएगी। तो ये सवाल भी बच्चों आपको खुद ही निकालना है। अब आगे देखिए, एक किसान एक लीटर दूध ग्यारह रुपए में बेचता है। एक महीने में वह 210 लीटर दूध बेचता है। ये देखो, ये किसान है, दूध ले रखा है ना इसने। एक लीटर दूध ग्यारह रुपए में बेचता है, यानी कि एक लीटर की कीमत है ग्यारह रुपए। और एक महीने में 210 लीटर दूध वो बेचता है, तो एक महीने में कितना कमाता है ये पूछा गया है। तो देखिए इस सवाल को भी हम किस तरह से करेंगे। यहाँ देखो, एक लीटर दूध की कीमत जो है वो सबसे पहले हमें लिखनी है। किसान की लिखेंगे हम यहाँ, किसान की एक लीटर दूध की कीमत कितने रुपए हैं बताइए? ग्यारह रुपए है, है ना। अब ये कहता है कि किसान की कितने लीटर करता है वो दूध बेचता है? 210 लीटर दूध की कीमत कितनी आ जाएगी? 210 को हम 11 से हमें गुणा करनी पड़ेगी। तो वही तरीका है, 210 लिखा, नीचे हम 11 लिखेंगे। यहाँ किससे करेंगे हम? 210 को किससे? पहले हम इस पीछे वाले एक से गुणा करेंगे और दूसरी लाइन में 210 को हम 10 से गुणा करेंगे। 10 और एक ग्यारह होता है ना, इस तरह से। तो बच्चों ये भी आपको खुद करके मुझे दिखाना है और इनको फिर जो भी आंसर यहाँ आएगा उन दोनों को संख्याओं को ऐड कर देना है, जोड़ देना है और जितने भी रुपए आए वो आपको यहाँ पर लिख देने हैं। तो ये काम आपको खुद करना है। अगर मैं आपको इस तरह से करवाती रहूँगी तो आप तो हो सकता है कई बच्चे मेरी नकल करके ही करते रहें। तो मैंने आपको हिंट दे दिया है, सवाल समझा भी दिया है और किस तरह से स्टेटमेंट लिखनी है वो भी समझा दी है। तो प्लीज़ आप ज़रूर ये इस तरह से गुना अपने आप ज़रूर कीजिएगा।
अब आगे देखो, ये वाला सवाल हमारा, एक कंपनी एक लीटर पैक्ड पानी की बोतल बारह रुपए में बेचती है। एक दुकानदार 240 लीटर पैक्ड पानी खरीदता है, उसे कितने पैसे देने पड़ेंगे? यहाँ पर देखो बच्चों, एक कंपनी है, ये देखिए, ये पैक्ड पानी की, पैक किया हुआ पानी जो है बोतलों में, वो बारह रुपए में एक बोतल बेचती है और 240 लीटर पैक पर पानी खरीदता है एक दुकानदार उससे, तो कितने पैसे देने पड़ेंगे? ये वाला सवाल हमें निकालना है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले क्या स्टेटमेंट लिखनी है वो देखिए आप। हमें लिखना है एक लीटर पैक्ड पानी की कीमत या पानी का मूल्य कितने रुपए है? बारह रुपए है, है ना। और दुकानदार कितने लीटर खरीदता है? 240। तो 240 लीटर पैक्ड पैक्ड पानी का मूल्य कितना हो जाएगा? 240 गुणा में बारह। इस तरह से हमें गुणा करनी पड़ेगी 240 को 12 से। और एक और तरीका बताती हूँ बच्चों मैं गुणा करने का। एक तो यही तरीका था, दो से किया, फिर हमने दस से किया, हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए जैसे सबसे पहले हम दो से करेंगे इसको ऊपर वाले से, ठीक है ना। दो से करिए, दो जीरो जीरो, दो चौके आठ, दो दूनी चार, हो गई ऊपर वाले से गुना कर ली। अब हम ये जो है पहले दो से की है हमने, अब इससे करनी है, यानी ये दस दो बारह है, यहाँ हमें दस से गुना करनी है। दस से का मतलब है यहाँ कि दस में लास्ट में एक जीरो भी है, है ना, तो उसकी जगह हम जीरो यहाँ ऑलरेडी लिख देंगे। या फिर ऐसे भी समझ सकते हैं कि अब हमें पहले हमने दो से की, अब हमें एक से गुना करनी है। एक से गुना, एक से पहले कितने नंबर हैं, एक ही नंबर है, तो एक पहले जीरो लगा देंगे। अब एक से करेंगे, एक जीरो जीरो, एक चार चार, एक दूनी दो। अब इसको जोड़ देंगे, जीरो आठ चार और चार आठ और ये दो, तो कितने रुपए आ गए? दो हजार आठ सौ अस्सी रुपए ये आ जाएगा हमारा। तो बच्चों इस तरह से मैं आशा करती हूँ कि आपको ये सवाल अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। और अगर आपने मेरे चैनल Online Study Hub को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ में दिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो बच्चों इससे आगे के सवाल में दूसरी वीडियो में समझाऊंगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।